तो दोस्तों UP triple S C P T R O R O और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए ये तीसरा वीडियो है। कुल मिला के इसमें प्रश्नों की संख्या तीस रहती है। खास बात ये होती है कि यहाँ पर मैं आपको तीसों प्रश्न पढ़ा देता हूँ। कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट भी जो कि रिलेटेड होते हैं, बस वही बताता हूँ। सभी प्रश्न वही रहते हैं जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आपको याद रहें, इसके लिए प्रयास ये रहता है कि सभी प्रश्न उत्तर हटाकर मैं टेलीग्राम चैनल पर डाल देता हूं और वहीं नीचे पीडीएफ भी रहती है या फिर वीडियो का लिंक मैं दे देता हूं। तो उससे ये होता है कि एक बार आप यहां पर लगा लेंगे प्रश्नों को, पुनः जब आप जाएंगे टेलीग्राम पर तो आपका टेस्ट हो जाएगा कि आपको कितना याद हुआ। अगर नहीं याद हुआ तो दोबारा से आके आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में कार्टोग्राफी संग्रहालय का लोकार्पण कहाँ पर किया गया? अब देश का पहला कार्टोग्राफी संग्रहालय है तो ये इंपॉर्टेंट है। कार्टोग्राफी की हिंदी क्या होती है? तो इसकी हिंदी होगी मानचित्रण, ठीक है। तो देश का पहला जो मानचित्रण संग्रहालय है ये मसूरी उत्तराखंड में खोला गया है, याद रखिएगा। विश्व हृदय दिवस मनाया गया, कब मनाया गया? उनतीस सितंबर को। थीम है यूज हर्ट नो हर्ट। अभी देखो हाल ही में जो भारत में हरित क्रांति के जनक हैं, आपको याद ही होगा एम एस स्वामीनाथन, तो इनका जो है निधन हो गया है, ठीक है। हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? तो उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी। अट्ठानवे वर्ष तक जिए ये, प्रकृति के करीब रहेंगे तो आपकी भी उम्र बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर देखो हरित क्रांति के जनक कौन है भारत में, ये तो आप जानते ही हैं, ठीक है। विश्व में हरित क्रांति के जनक कौन है? तो नॉर्मन बोरलाग हैं, ये तो भी ये भी आप जानते हैं। लेकिन एक प्रश्न अगर ये पूछ लिया जाए कि सदाबहार क्रांति के जनक कौन है, तब आप रुक जाएंगे, तो रुकना मत। सदाबहार क्रांति के जनक भी कौन है? एम एस स्वामीनाथन ही है। और इसकी शुरुआत उन्होंने 2017 में की थी और कहा यह था कि 2022 तक भारत में कृषि का समग्र विकास करना है। एम एस स्वामीनाथन को भारत में उच्च उपज देने वाली गेहूं और चावल की किस्म को पेश करने के लिए उन्नीस सौ सत्तासी में, कब? 1987 में पहला विश्व खाद्य पुरस्कार मिला था। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं एम एस स्वामीनाथन जी से संबंधित, ठीक है। एक बात और याद रखो कि भारत की जो हरित क्रांति थी उसके जनक एम एस स्वामीनाथन को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार भी मिला था, कब? 1971 में मिला था, ठीक है। दो प्रश्न आपसे करूंगा। पहला ये कि एम एस स्वामीनाथन का जन्म कहाँ पर हुआ था, बताओ इनकी जन्मस्थली। दूसरी बात है कि अल्बर्ट आइंस्टाइन पुरस्कार इनको कब मिला था, सर्च करो, यकीन मानो सर्च करोगे याद रहेगा, एग्जाम में औरों से बेहतर अंक आएंगे, थोड़ी मेहनत करो। हाल ही में इंडिया स्मार्ट सिटीज कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन किया गया, मध्य प्रदेश के इंदौर में किया गया, ये भी इंपॉर्टेंट है।
स्मार्ट सिटी मिशन कब शुरू हुआ था? आजकल ऐसे भी प्रश्न आ रहे हैं एग्जाम में कि कब से शुरुआत हुई, ठीक है। तो मोदी जी के द्वारा जितनी भी योजनाएं शुरू हुई है ना, सब याद रखो, उसमें से कोई ना कोई एक प्रश्न पूछ लिया जाएगा कि ये ये योजना कब स्टार्ट हुई थी। फिलहाल स्मार्ट सिटी मिशन को 25 जून 2015 को शुरू किया गया था और इसमें कुल 100 शहरों को शामिल किया गया था स्मार्ट बनाने के लिए। टाइम्स हायर एजुकेशन, इसको टी एच ई लिखते हैं, तो टाइम्स हायर एजुकेशन के द्वारा घोषित वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग डब्ल्यू यू आर 2024 में भारत का जो आई I S C Bengaluru है ये टॉप पर है, बस इतना याद रखो। वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग रिपोर्ट 2023 जारी हुई, इसमें जो भारत है वो छप्पनवें स्थान पर है। अब देखो 2023 में भारत छप्पनवें स्थान पर है, लेकिन दो हज़ार बावन में, सॉरी 2022 में भारत की रैंक एक सौ बावन थी। अब एक सौ बावन से सीधे सीधे छप्पनवें स्थान पर। जारी किसने किया है? International Institute for Management Development. Bharat जो है वो चौंसठ देशों में छप्पनवें स्थान पर है, मतलब इस बार देशों की संख्या भी तो कम है, ठीक है। अब टॉप पर जो तीन देश हैं उसमें पहले स्थान पर स्विट्जरलैंड है, दूसरे स्थान पर लग्जमबर्ग, फिर आइसलैंड। हाल ही में ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 जारी हुआ। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स, इसको जी आई आई से इंडिकेट करते हैं। तो इसमें भारत की रैंक कितनी है? 40। कुल 132 देशों में भारत 40वें स्थान पर है। टॉप पर स्विट्जरलैंड है, दूसरे स्थान पर स्वीडन है, तीसरे स्थान पर है यूएस अमेरिका। उन्नीसवें एशियाई खेल में सिफ्त कौर ने किस खेल में स्वर्ण पदक जीता है? तो शूटिंग में जीता है। अब देखो जो ये एशियाई खेल हो रहे हैं ना, ये 2022 के हैं, जो कि 2023 में हो रहे हैं। कहाँ पर हो रहे हैं? हांगझाऊ चीन में हो रहे हैं, ये जरूर याद रखना। ये इसका 19वां संस्करण है, ठीक है, ये भी याद रखना। अभी भारत और अमेरिका के बीच में जो युद्ध अभ्यास हुआ था उसका भी 19वां संस्करण ही 2023 में था, तो दोनों को रिलेट करके याद रखो। ये एशियन गेम्स 8 अक्टूबर तक चलेंगे, 23 सितंबर से शुरू हुए हैं। उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक रहे हरमनप्रीत कौर और लवलीना बोरगोहेन। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, इसी के लिए मैंने इस प्रश्न को यहाँ पर रखा हुआ है, तो इतना तो जरूर याद रखना। साथ ही साथ ये भी याद रखो कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय हॉल ऑफ फेम में खिलाड़ी के रूप में नामांकित होने वाले पहले एशियाई पुरुष व्यक्ति कौन बने हैं? तो ये हैं लिएंडर पेस, भारतीय टेनिस प्लेयर हैं। भारत के पहले खिलाड़ी और एशिया के पहले पुरुष खिलाड़ी तो बन गए हैं लिएंडर पेस, लेकिन 2019 में चाइनीज खिलाड़ी Leena Li Na tennis hall of fame में शामिल होने वाली एशिया की पहली खिलाड़ी बनी थी। मतलब एशिया की पहली खिलाड़ी कौन बनी? लीना बनी थी 2019 में, लेकिन एशिया के पहले पुरुष खिलाड़ी बन गए हैं लिएंडर पेस, और भारत के तो पहले है ही हैं, ठीक है।
देश में पहले पॉलीथीन कचरा बैंक को स्थापित किया गया है उत्तराखंड में। ये इंपॉर्टेंट है, पता नहीं क्यों लग रहा है मुझे कि हो सकता है कि आ जाए। International plastic bag free day, अब बात प्लास्टिक की हो रही तो मैं प्लास्टिक से संबंधित कुछ पॉइंट्स आपको बताता हूं, जैसे कि international plastic bag free day ये तीन जुलाई को मनाया जाता है। इंटरनेशनल पेपर बैग डे बारह जुलाई को होता है। और पहला ग्लोबल प्लास्टिक ओवरशूट डे ये मनाया गया अट्ठाईस जुलाई 2023 को। तो ये पहला ग्लोबल प्लास्टिक ओवरशूट डे था जो कि अट्ठाईस जुलाई को मनाया गया, तो ये इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, देखो सितंबर 2023 में Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार दिया गया। ये तिरपनवा Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार था। बावनवा कब मिला था? जो बावनवा था फ्रेंड्स ये 2020 के लिए था, ये मिला था आशा पारेख को। और तिरपनवा जो मिला है ये 2021 के लिए जो मिला है वहीदा रहमान को। ये जरूर याद रखना इंपॉर्टेंट है। विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस कब मनाया गया? तो 26 सितंबर को। अगर प्रश्न ये बनता कि विश्व पर्यावरण विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है तो आपको याद ही है पाँच जून को होता है, लेकिन अगर उसमें स्वास्थ्य सब जुड़ गया तो ये हो जाएगा 26 सितंबर, याद रखो। सितंबर 2023 में ग्रीन हाइड्रोजन से चलने वाली भारत की पहली बस ये चली है दिल्ली में। यहाँ पर जहाँ पर धुआं निकलता है ना वहाँ से पानी गिरता है, अच्छा लगता है गिरता हुआ पानी। सितंबर 2023 में पहला हल्दी सम्मेलन हुआ, टर्मरिक समिट, ये मुंबई में हुआ। उन्नीसवें एशियाई खेल, क्रम जरूर याद रखना, उन्नीसवें एशियाई खेल 2023 में है तो ये 2022 के, लेकिन हो रहे हैं 2023 में। भारत की महिला क्रिकेट टीम ने गोल्ड जीता है, ठीक है, किसको हराकर? श्रीलंका, यानी कि श्रीलंका ने क्या जीता है? सिल्वर। भारत की जो टिटास साधु हैं उन्होंने चार ओवर में, ध्यान से सुनो, चार ओवर में छह रन देकर तीन विकेट लिए, है ना, बिल्कुल याद रखने वाली बात, टिटास साधु जी का नाम। हर साल भारत में 25 सितंबर को अंत्योदय दिवस मनाते हैं। किसकी जयंती होती है? पंडित दीनदयाल उपाध्याय की। ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। उन्नीसवें एशियाई गेम्स में भारत ने पहला स्वर्ण किस खेल में जीता? तो शूटिंग में। देखो एग्जाम में ऐसे ऐसे प्रश्न पूछे गए हैं, कई बार पूछे गए हैं, तो आपको याद रखना ही पड़ेगा। अब ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व किस राज्य का नवीनतम टाइगर रिजर्व बन गया है? तो मध्य प्रदेश। ये भारत का चौवनवा और एमपी का सातवां टाइगर रिजर्व है। अब प्रश्न है कि भारत का तिरपनवा टाइगर रिजर्व कौन बना था? यूपी का रानीपुर, ठीक है, ये याद रखना। फिर आगे बढ़ते हैं, world leader for peace and security award 2023 से किसे सम्मानित किया गया? माता अमृतानंदमयी को दिया गया है world leader for peace and securities award, ठीक है।
सितंबर 2023 में वैश्विक कौशल शिखर सम्मेलन यानी कि skill summit 2023, global skill summit 2023 का चौदहवां संस्करण आयोजित हुआ था नई दिल्ली में। कब से कब तक? तो 20-21 सितंबर 2023 को। हाल ही में पहला आसियान संयुक्त सैन्य अभ्यास, इसको नाम दिया गया A S E X, ASEAN exercise zero one N का आयोजन किया गया इंडोनेशिया में। आसियान के सभी 11 सदस्य देशों ने इसमें प्रतिभाग किया। पहले आसियान में 10 देश थे, अब 11 हो गए हैं। ग्यारहवां कौन सा बना है? तिमोर लेस्ते। हाल ही में किस राज्य के विश्वनाथ घाट को 2023 में भारत का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव चुना गया? इसको बस इतना याद रखो कि विश्वनाथ घाट की बात आएगी तो असम याद रखना। पश्चिम बंगाल का किरीटेश्वर गांव भी ये भारत का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव चुना गया है। दोनों ही ऑथेंटिक है, लेकिन किरीटेश्वर पश्चिम बंगाल में है और विश्वनाथ घाट ये असम में है। विश्वनाथ घाट को गुप्त काशी भी कहा जाता है, ये भी याद रखना। हाल ही में जी सेवेंटी सेवन प्लस चीन का शिखर सम्मेलन हुआ है क्यूबा में। क्यूबा को चीनी का कटोरा भी कहा जाता है। जी सेवेंटी सेवन प्लस चीन में क्या चीन जी सेवेंटी सेवन का सदस्य है? जी नहीं, नहीं है। हाल ही में भारतीय सेना ने भारतीय सेना में शामिल स्वदेश निर्मित स्वनिष्क्रिय एंटी टैंक माइंस का क्या नाम है? तो विभव। एग्जाम में पूछा जाएगा विभव क्या है, तो याद रखो कि ये एक एंटी टैंक माइंस है जो कि भारत में बना है। बीसवां राष्ट्रीय पुस्तक मेला अभी हाल ही में आयोजित किया गया, कहाँ पर? लखनऊ में। 2 अक्टूबर को लास्ट डेट था, 23 सितंबर से 2 अक्टूबर तक। और सितंबर 2023 में भारत और किस देश के बीच युद्ध अभ्यास 2023 का आयोजन किया गया? तो अमेरिका। ये 19वां संस्करण है, 19वां एशियन गेम्स और 19वां युद्ध अभ्यास, दोनों याद रखो, ठीक है। अच्छा, अमेरिका के साथ भारत कौन-कौन सी एक्सरसाइज करता है? टाइगर ट्रम्फ, कोप इंडिया, वज्र प्रहार, संगम और सेल्वेक्स, ठीक है। तो इसकी पीडीएफ चाहिए या फिर एक्सरसाइज करना है तो टेलीग्राम चैनल आपको ज्वाइन करना पड़ेगा। टेलीग्राम चैनल है स्टडी विद ज्ञान प्रकाश, सर्च कर सकते हैं, डायरेक्ट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। Thank you, please do like and share. अगर आप चाहते हैं सीरीज चलती रहे तो लाइक और शेयर करना तो आपको पड़ेगा भाई, क्योंकि बिना मोटिवेशन के तो कोई काम होगा नहीं, ठीक है। तो मोटिवेशन देते रहिए आप लोग, मैं भी आपको समय पर आपका कोर्स कंप्लीट करवा दूंगा। Thank you. और हाँ, एक चीज़ और देखो, ये मैंने एक पीडीएफ बनाई है, इसमें मई से अगस्त तक, सितंबर की भी आपको मिल जाएगी अलग से। तो इसमें ये पीईटी के लिए स्पेशल करंट अफेयर है, इसमें देखो रीडिंग, रीडिंग टिप्स दिया गया है। इसके अलावा मई, मई का पूरा करंट अफेयर आपको मिल जाएगा, जून का मिल जाएगा। फॉर्मेट आप खुद ही देख लो, फॉर्मेट काफ़ी शानदार है, मोबाइल में भी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है, मोबाइल में भी आप पढ़ सकते हैं। और साथ ही साथ इसका प्रिंट आउट भी आप ले सकते हैं। कुल मिला के एक सौ चौंतीस।
यहाँ पर पेज हैं, तो मतलब लगभग आपका जो है पचास साठ पेज मान के चलो, सत्तर पेज के आसपास, ठीक है, पैंसठ पेज, पैंसठ पन्ना, पैंसठ पन्ने में आपको इसका प्रिंट आउट मिल जाएगा। तो बहुत ही शानदार पीडीएफ है, निश्चित रूप से इसमें से सारे प्रश्न आपको मिल जाएंगे, नाइन्टी परसेंट तो मिल ही जाएंगे। और देखो यहाँ पर जो प्रश्नों को रखा गया ना, वो ऐसा रखा गया है कि आपको याद हो सकें। जहाँ पर ज़रूरत है वहाँ पर व्याख्या दी गई है, नहीं ज़रूरत है नहीं दी गई है। बहुत ही एक शानदार नोट्स के रूप में इसे बनाया गया है। लेने के लिए आप लोग डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। मैं देखता हूँ लोग बीस रुपये, तीस रुपये, चालीस रुपये, पचास रुपये की चाय पी जाते हैं, समोसा खा लेते हैं, लेकिन किताब नहीं खरीदते, किताब उनको महंगी लगती है। खैर ये आपका डिसीजन है कि आपको किताबों से प्यार है या फिर फास्ट फूड से। Thank you.